इस वीडियो से जस्ट पहले मैंने मैथ साइंस की वर्कशीट बहुत अच्छे से इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में समझा कर सॉल्व कर दी है। अगर आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख लें, समझ लें, समझना बहुत जरूरी है। आज हम करने वाले हैं सीबीई 2024-25 की वर्कशीट नंबर एक, सब्जेक्ट है सामाजिक विज्ञान क्लास नाइन्थ के लिए। वर्कशीट को पहले समझना और उसके बाद सवाल करना इस चैनल पे बहुत अच्छे से हो रहा है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस वर्कशीट में हमें अक्षांश और देशांतर रेखाओं के बारे में पहचान करनी है। फिर हमें उदा ग्लोब और विश्व मानचित्र पर ध्रुव भूमध्य रेखाओं के बारे में समझना है। मान लीजिए कि हमारा ये ग्लोब है, इस ग्लोब में डायरेक्शंस समझनी है। सबसे पहले हमें डायरेक्शंस हैं, जैसे ये है हमारा ईस्ट, ये होता है वेस्ट, ऊपर नॉर्थ और ये होता है साउथ। भाई जो रेखाएं जो रेखाएं पूर्व से पश्चिम की तरफ जा रही हो, पूर्व का मतलब ये ईस्ट से वेस्ट की तरफ जा रही हो, ये ईस्ट से वेस्ट की तरफ जा रही हैं, ये भी ईस्ट से वेस्ट की तरफ जा रही हैं। तो ऐसी रेखाएं जो पूर्व से पश्चिम की तरफ यानी ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाती हैं, उन्हें हम कहते हैं अक्षांश रेखाएं। ऐसी रेखाएं जो नॉर्थ से साउथ की तरफ जाती हैं, देखिए ये नॉर्थ है, ये साउथ की तरफ जा रही है, नॉर्थ से साउथ की तरफ निकल के जा रही हैं, नॉर्थ से साउथ की तरफ निकल के जा रही हैं। तो ऐसी रेखाएं जिन्हें नॉर्थ से साउथ की तरफ जाती हैं, इनको हम कहते हैं देशांतर रेखाएं। इसके साथ साथ जो ईस्ट से वेस्ट की तरफ रेखा जा रही है ना, उसमें एक ऐसी रेखा है जो अर्थ के बिल्कुल सेंटर में है। इस अर्थ के बिल्कुल सेंटर वाली रेखा को हम कहते हैं जीरो डिग्री। जीरो डिग्री पे, जीरो डिग्री का मतलब इससे ऊपर इससे नीचे डिग्रीज बढ़ेंगी, और यहां पर है जीरो डिग्री। ओके, तो इस जीरो डिग्री को आप यहाँ देख रहे होंगे, मैं यहाँ लिख देता हूँ जीरो डिग्री। तो इस जीरो डिग्री की रेखा को हम कहते हैं विषुवत रेखा। यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि आप जीरो डिग्री की रेखा को विषुवत रेखा कहेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है देखो। उसके बाद यहाँ पर नॉर्थ से साउथ वाली भी एक जीरो डिग्री की रेखा होगी, ये रही जीरो डिग्री की रेखा। तो इस जीरो डिग्री वाली रेखा को प्रमुख यामोत्तर कहते हैं। तो ये इस वर्कशीट की समझ हो गई। अब सवाल करते हैं। अच्छा, एक बार ऐसे लाइन खींची, एक बार ऐसे लाइन खींची, तो बीच में ना ऐसे ब्लॉक बन रहे हैं, इन ब्लॉक को हम ग्रिड कहते हैं। ये ग्रिड बहुत इंपॉर्टेंट है, हम किस ग्रिड में हैं ये यहीं से आपको अनुभव होगा और पता लगेगा। चलिए अब सवाल की तरफ करते हैं। पहला सवाल है, ग्लोब पर पूर्व से पश्चिम की ओर खींची गई काल्पनिक क्षैतिज रेखाएं क्या कहलाती हैं? पूर्व से पश्चिम की तरफ जो रेखाएं खींची गई हैं उन्हें हम कहते हैं अक्षांश रेखाएं। अक्षांश, जो मैंने आपको अभी बताया था कि अक्षांश रेखाएं कौन सी होती हैं, पूर्व से पश्चिम की तरफ जाती हैं।
ठीक ऐसे ही उत्तर से दक्षिण की तरफ जो रेखाएं जाती हैं उन्हें हम कहते हैं उत्तर से दक्षिण की ओर खींची गई रेखाएं देशांतर रेखाएं। और जीरो डिग्री अक्षांश जो होता है, जो जीरो डिग्री अक्षांश होता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम क्या कहते हैं? विषुवत वृत्त। देखो यहाँ लिखा हुआ है ना विषुवत वृत्त। और कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच स्थित ताप कटिबंध को क्या कहा जाता है? देखो ग्लोब जो है ना, जो हमारा ग्लोब है इसको हम कई हिस्सों में बांटते हैं। ग्लोब जो है इसको हम कई हिस्सों में बांटते हैं। अब ग्लोब को कई हिस्सों में बांटने का मतलब क्या है? ये हमारी जीरो डिग्री वाली लाइन है, जीरो डिग्री से ऊपर साढ़े तेईस डिग्री और नीचे साढ़े तेईस डिग्री में हमने एक और लाइन खींच रखी है। ये जो लाइन है इसे हम कहते हैं कर्क रेखा, नीचे वाली लाइन है इसे हम कहते हैं मकर रेखा। तो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में एक हीट जोन, गर्मी जोन होता है जिसे हम कहते हैं उष्ण कटिबंध। तो इसका आंसर हो जाएगा उष्ण कटिबंध, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। इस उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र के साथ और भी क्षेत्र आपको याद होने चाहिए, जैसे दक्षिणी शीतोष्ण, दक्षिणी सात शीत कटिबंध। तो इससे आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। इसके अलावा भी बहुत सारे सवाल बन सकते हैं इसी वर्कशीट से, तो आप इसको समझ के करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। समझने से ही आपको समझ आएगा और आप आंसर कर पाएंगे। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी से अपने दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.